Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 11th standard के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का एक और न्यू और फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 12 Photosynthesis. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 1 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, ये जो चैप्टर है Photosynthesis, इसमें नॉर्मली आपने सभी ने इसके पहले जितने भी स्टैंडर्ड में आपने लाइक 8 से लेके 9, टेंथ, इलेवेंथ, इलेवेंथ तो आपका चल रहा है फिलहाल में, तो बेसिकली आपने Photosynthesis एग्जैक्टली क्या होता है ये आपने स्टडी किया होगा। तो Photosynthesis एक ऐसा प्रोसेस है जिसके हेल्प से जो प्लांट्स जो होते हैं वो अपना फूड जो है वो प्रिपेयर कर पाते हैं, यानी कि इन शॉर्ट जो अपना एटीपी होता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट जो होता है, उसको प्रिपेयर कर पाते हैं, एनर्जी को ले पाते हैं एंड जिसके वजह से अपनी लाइफ जो है वो जी पाते हैं। करेक्ट है? तो photosynthesis is the only process on earth by which solar energy is trapped by green plants and converted into fruits, into foods. ठीक है, बेसिकली यही एक इकलौता ऐसा एक प्रोसेस है पूरे अर्थ के ऊपर जिसमें सोलर एनर्जी का यूज किया जाता है, उसको ट्रैप किया जाता है ग्रीन प्लांट्स के द्वारा। ग्रीन प्लांट्स क्यों होते हैं? Because of chlorophyll pigment. ये सब चीज़ हम लोग पढ़ेंगे आगे। एंड इस चीज़ को कन्वर्ट कर देते हैं Photosynthesis के द्वारा फूड के अंदर, एंड यही फूड को यूटिलाइज करता है प्लांट्स और अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कर पाता है। तो basically simple definition point of view अगर मैं बोलूँ तो photosynthesis may be defined as the synthesis of carbohydrates, यानी कि इन शॉर्ट जो हमारा प्लांट्स होता है वो क्या बनाता है। सबसे पहले तो आपको सभी को पता होना चाहिए कि प्लांट्स हमारा ग्लूकोज बनाता है, and glucose is nothing but a type of carbohydrates जो कि इनऑर्गेनिक मटेरियल्स को लेता है। क्या लेता है? कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, वाटर लेता है, सोलर एनर्जी लेता है और पिगमेंट लेता है। तो बेसिक तौर पे अगर हम बात करें कि प्लांट्स जो होते हैं वो अपना फूड प्रिपेरेशन कैसे करते हैं, जो रूट्स होता है वो पानी को एब्जॉर्ब करता है, कहाँ से? ज़मीन में से। जब हम पानी डालते हैं या फिर बारिश के पानी के थ्रू वो ऑटोमेटिकली जब उसके अंदर पानी होता है तो वो उसको पानी को एब्जॉर्ब करता है जाइलम के थ्रू। वो कहाँ तक पहुँचाता है? उसको लीव्स तक पहुँचाता है। लीव्स तक एक बार पानी पहुँच गया, लीव्स के पास खुद के पास क्या होता है? क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, तभी तो वो ग्रीन कलर के होते हैं। और ये क्लोरोफिल पिगमेंट क्यों प्रेजेंट होते हैं? Because of chloroplast, जो कि लीव्स का एक क्या है, एक तरीके से पार्ट है जो प्रेजेंट होता है। और ये हम लोग अभी नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। अगला टॉपिक वही है, क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, तो क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है। पानी कहाँ से आ गया? लीव्स के पास, रूट में से आ गया, रूट ने सप्लाई करके जाइलम के थ्रू भेज दिया, वहाँ से वो सनलाइट एब्जॉर्ब कर देगा। ठीक है ना, जो हमारा आसमान होता है, एटमॉस्फेयर होता है, वहाँ से सनलाइट्स जो है उसके ऊपर आएंगी तो वो सनलाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है लीव्स तो with the help of stomata, यानी कि छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होते हैं, स्टोमा स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं। और ये सभी चीज़ क्या होते हैं ये हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, ये आपको मैं ओवरव्यू बता रहा हूँ अभी। ठीक है, तो आ, क्या पहुँच गया उसके पास? वाटर पहुँच गया, कार्बन डाइऑक्साइड उसको एटमॉस्फेयर से मिल गया, सनलाइट एटमॉस्फेयर से मिल गया, और पिगमेंट्स उसके पास क्लोरोफिल नाम का प्रेजेंट है, ग्रीन पिगमेंट है। ये चारों चीज़ जब मिलते हैं तो उसके अंदर एक क्या होती है, एक रिएक्शंस होती है, एंड वो रिएक्शन यानी कि एक प्रोसेस होता है, वो Photosynthesis बोलते हैं उसी को, और उसी की वजह से जो फूड है वो प्रिपेयर होता है बेसिकली।
ठीक है, क्लियर है, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो यही चीज़ मैंने बोला यहाँ पे कि जैसे inorganic material carbon dioxide water हो गया, सोलर एनर्जी की हेल्प से, पिगमेंट की हेल्प से क्लोरोफिल के तौर पे वो तैयार कर लेता है। तो क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ यहाँ पे रिएक्शन कर रहा है in the presence of light, sunlight और क्लोरोप्लास्ट के प्रेजेंस में। तो क्या बना रहा है, C six H twelve O six बना रहा है। और ये जो C six H twelve O six दिख रहा है आपको, यही है आपका ग्लूकोज, और इसी को हम लोग कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं। साथ में बनाता है ऑक्सीजन जो कि वो रिलीज करता है, और ऑक्सीजन हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड वो लेता है और ऑक्सीजन छोड़ता है, और वही ऑक्सीजन हम लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जो कि वो लेता है। ठीक है, तो ऐसे बैलेंस बना रहता है, यानी कि हम लेते हैं वो देता है, इस प्रकार है। इसीलिए प्लांट्स को गिवर्स कहा जाता है, प्लांट्स को हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। और साथ में एच टू ओ भी निकलता है जो कि वाटर वेपर्स के फॉर्म में जो है इवापोरेट हो जाते हैं उसमें से। क्लियर है? तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये Photosynthesis का बेसिक प्रोसेस क्या होता है, ये बेसिक ये भी पढ़ रहे हैं, पहला ही लेक्चर है तो ज़्यादा कुछ हार्ड आज आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ, बेसिक तौर पे पढ़ाने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ तो समझ में आ गया होगा कि what do you mean by photosynthesis process and किस प्रकार जो है प्लांट्स के अंदर ये चीज़ वर्क करता है। क्लियर है दोस्तों? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी नेक्स्ट अगर बात करें तो क्लोरोफिल, जैसा मैं पिगमेंट की बात कर रहा था, तो क्लोरोफिल पिगमेंट जो होता है it is only because of the chloroplast. तो आपने शायद एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा कि जो सेल होता है, कोई भी सेल होता है, अब सेल अगर प्लांट्स में प्रेजेंट है तो प्लांट सेल्स के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ठीक है ना, for example this is my cell, cell के अंदर क्या प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है। न्यूक्लियस के अलावा बहुत सारे उसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, सेल ऑर्गेनल प्रेजेंट होते हैं। ये आपने शायद एट्थ या नाइन्थ में ही पढ़ लिया होगा। क्या होते हैं, बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं। और ये जो सेल ऑर्गेनल्स है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे कुछ याद दिलाऊं आपको, तो सेल ऑर्गेनल्स न्यूक्लियस तो है ही, उसके अलावा साइटोप्लाज्म तो होता है, उसके अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल प्रेजेंट होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, गोल्गी बॉडी होते हैं, लाइसोसोम होता है, प्लास्टिड्स प्रेजेंट होते हैं, और उसमें से ही एक है दोस्तों क्लोरोप्लास्ट। यानी कि इन शॉर्ट में क्या बोल सकता हूँ कि क्लोरोप्लास्ट जो होता है वो एक तरीके का सेल ऑर्गेनल प्रेजेंट होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में ही प्रेजेंट होता है, क्योंकि यही एक ऐसा चीज़ है जो प्लांट के अंदर जो जो लीव्स होते हैं उसको जो ग्रीन पिगमेंट होता है ये प्रोवाइड करता है, जिसका नाम है क्लोरोफिल। अब उसके भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं जो हम लोग आगे चर्चा करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हायर प्लांट्स जो होते हैं, जो बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं, इसमें क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं वो डिस्कॉइड होते हैं। डिस्कॉइड यानी कि लेंस का शेप होता है, इस प्रकार दिख भी रहा है आपको डायग्राम में, ठीक है ना, लेंस जैसा शेप होता है, इस प्रकार कुछ लेंस जैसा शेप होता है इसका। और हर क्लोरोप्लास्ट जो है it is bounded by double membrane, यानी कि दो दो लेयर से बना हुआ है। आप देख पाओगे एक एक ये लेयर है और ऐसे ही इसके ऊपर एक और लेयर है, दिख रहा है आपको ये येलो कलर का जो पोर्शन आपको दिख रहा है, this is the double layer, ये दो लेयर का बना हुआ एक पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, ठीक है। और these are mainly located in the mesophyll cells of the leaf. Cells के अंदर जो लीव्स होते हैं, जैसे कि ये समझ लो ये पत्ती है कोई भी ज, आ, आ, पेड़ का, ये क्या है, एक लीव्स है, तो लीव्स के अंदर क्या होता है, मीजोफिल सेल्स प्रेजेंट होते हैं। जो तो ये जो मीजोफिल सेल्स जो है लीव्स के, ये मेनली इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, और इसी के अंदर जो छोटे छोटे पोर्स जो होते हैं इसी के अंदर प्रेजेंट होते हैं क्लोरोप्लास्ट। और यहीं से जो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो रीच होता है, the carbon dioxide reaches through them through stomata. जैसे मैं बात कर रहा था आपको, छोटे छोटे पोर्स जो प्रेजेंट होते हैं वो क्या होता है, स्टोमेटा होता है, और इसी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रीच होता है और ये लीव्स तक, क्लोरोप्लास्ट तक पहुंच पाता है।
क्लियर है? उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो inside the membrane it is found a ground substance the stroma, यानी कि आप अंदर जब जाओगे तो आपको क्या दिखेगा, स्ट्रोमा दिखेगा। This part आपको दिख रहा होगा, this is called as the stroma. तो जैसे इसके अंदर आप देखोगे तो ये जितना भी आपको ये लिक्विड टाइप स्ट्रक्चर जो दिख रहा होगा, लिक्विड जैसा, ये जो पार्ट है, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं स्ट्रोमा। ये आपको याद रखना। और ये एग्जाम में, एग्जाम में नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि आपको ये डायग्राम पूछता है, जिस this is called as the chloroplast diagram, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट का ये डायग्राम है, तो ये जो ये डायग्राम जरूर से पढ़ लेना। और हर एक नेमिंग याद रखने की जरूरत नहीं, एटलीस्ट चार पांच नाम अगर याद रख लोगे, स्ट्रोमा याद रख लो, फिर ये थैलाकॉइड याद रख लो, राइबोसोम याद रख लो, इंटरनल मेम्ब्रेन, एक्सटर्नल मेम्ब्रेन, ये इजी है याद रखना। तो ये आप याद रख लोगे और ये डायग्राम ऐसे ही बना लोगे, कलर करने की जरूरत नहीं, सिंपल सा बना लोगे तो भी आपको मार्क्स मिल जाएगा। तो जैसे कि हम बात कर रहे थे अंदर की तरफ क्या है, ग्राउंड सब्सटेंस प्रेजेंट है जिसका नाम है स्ट्रोमा। और स्ट्रोमा के अंदर आप देखोगे it is found a system of chlorophyll bearing double membrane sac और लेमेले, यानी कि क्या प्रेजेंट है इसके अंदर, पूरा सिस्टम जो है क्लोरोफिल का प्रेजेंट होता है, ठीक है, जिसके अंदर आप देख सकते हो पूरा डीएनए स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट होता है, ओके। और वही अगर आगे बात करें हम लोग तो इसके अंदर सैक लाइक और लेमेल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। These are stack one of the above to form the grana, यानी कि आप देखोगे तो बहुत सारे गोनी जैसा स्ट्रक्चर एक के ऊपर एक रखे हुए हैं, जिस प्रकार कॉइन्स रखे होते हैं ना, इस प्रकार आपको ये दिख, दिख रहा है आपको ये वाला पार्ट पूरा, ये जितने पार्ट्स है ये गोनी जैसे स्ट्रक्चर एक के ऊपर एक रखे रहते हैं। और इसी जो स्ट्रक्चर्स है ना दोस्तों, इसी को क्या बोलते हैं, ग्रेना बोलते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। तो ग्रेना जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है और हर एक जो इंडिविजुअल गोनी जैसा स्ट्रक्चर जो है, यानी कि इंडिविजुअल सैक जो है हर ग्रेनम के अंदर, इसी चीज़ को थैलाकॉइड्स बोलते हैं, जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया अभी, ठीक है। This part is called as the thylakoid. दिख रहा है ये एक एक कॉइन जैसा स्ट्रक्चर, गोनी जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको बोलते हैं थैलाकॉइड। और उसके ऊपर का जो लेयर रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे थैलाकॉइड मेम्ब्रेन। दिख रहा है आपको, इसको लेयर को क्या हम लोग क्या बोलेंगे, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन बोलेंगे। और ऑल द पिगमेंट, जितने भी पिगमेंट्स होते हैं क्लोरोफिल के अंदर, ये बहुत सारे अलग अलग प्रकार के होते हैं, क्योंकि बेसिकली आपने देखा है क्लोरोफिल ग्रीन कलर का होता है, लेकिन ये चीज़ मैं आपको बताऊं हंड्रेड परसेंट सच नहीं है कि क्लोरोफिल जो है सिर्फ ग्रीन कलर का होता है। क्लोरोफिल के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि Carotene हो गया, जेंथोफिल हो गया, ये सभी चीज़ जो है वो थैलाकॉइड मेम्ब्रेन जो था, जो आपको मैंने दिखाया, उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। और इसी के अंदर बहुत सारे अलग अलग टाइप के पिगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो जनरली जो होते हैं, there are two predominant type of chlorophyll pigment. Chlorophyll pigment के दो डोमिनेंट टाइप के पिगमेंट होते हैं, जिसका नाम है दोस्तों क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। तो ये जो क्लोरोफिल ए होता है इसमें मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है, जनरली सी एच थ्री से बनता है ये, यानी मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है। वही अगर क्लोरोफिल बी की हम बात करें तो इसमें अल्डिहाइड ग्रुप होता है, जिसको बोलते हैं सी एच ओ, ठीक है ना, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन से बना हुआ क्लोरोफिल का बी ग्रुप। और, और बात करें अगर कैरोटीनॉइड्स जो होते हैं वो लिपिड कंपाउंड होते हैं और यूजुअली प्रेजेंट होते हैं universally in almost the all higher plant. जितने भी बड़े बड़े ऊंचे प्लांट्स आपको देखने मिलेंगे हर जगह ये जो कैरोटिनॉइड्स जो है लिपिड कंपाउंड जो है वो प्रेजेंट होता है। और बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में भी देखा गया है, जैसे आपको पता ही होगा कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में भी कुछ कलर्स आते हैं, it is also because of that pigment, ठीक है। तो ये उसमें प्रेजेंट होता है और उसके हिसाब से हायर प्लांट्स के अंदर और माइक्रो और कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर देखा गया है। और जनरली क्या होता है, they are usually red colour, orange colour, yellow colour, brown colour या फिर जो क्लोरोफिल होते हैं उसके एसोसिएट कलर्स होते हैं। और इसमें भी टू टाइप्स होते हैं, there are only two types, एक होता है Carotene, दूसरा होता है जेंथोफिल। ये चीज़ आपको याद रखना है, क्लियर है। एंड आगे का जो भी पार्ट है बहुत सारे पार्ट्स बचे हुए हैं, जैसे कि नेचर क्या होगा लाइट का, किस प्रकार लाइट को एब्जॉर्ब करता है, ये सभी चीज़ दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। जैसा मैंने बोला आज का लेक्चर है, पहला लेक्चर इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, शॉर्ट में ही मैंने आपको बताया बहुत सारी चीज़ें कि Photosynthesis क्या होता है, बहुत सारे प्रोसेस उसके अंदर क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट कैसा दिखता है, उसके अंदर क्या क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं, और बहुत सारी चीज़ हमने आपसे डिस्कस की है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि आज जितना भी टॉपिक हमने पढ़ा है, चाहे वो इंट्रोडक्टरी पार्ट हो, क्लोरोप्लास्ट के बारे में हो, या फिर हम बात करें Photosynthesis के बारे में, हर चीज़ आपको उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर समाप्त होता है। Thank you so much for watching this video and will study the nature of light and more interesting topic in the next lecture. तो फटाफट से हम अग-, आपके लिए अगला लेक्चर जो है वो लेकर आ जाएंगे। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, और नया चैप्टर भी हमने स्टार्ट किया है आपके लिए, ऐसे ही हम वीडियोस आपके लिए कंटिन्यूस बनाते रहेंगे और लेकर आते रहेंगे। तो प्लीज़ अपनी राय और सजेशन हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लग रहा है फ्रेंड्स, तो ये वीडियो को प्लीज़ जरूर से Like कर देना दोस्तों, शेयर कर देना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Like करना, शेयर करना, because इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है। बदले में आपसे और कुछ नहीं चाहिए, बस आपका प्यार चाहिए। इसी प्रकार हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे और कंटिन्यूस वीडियो आपके लिए ऐसे ही लेकर आते रहेंगे, और आने वाले टाइम में तो और भी ऐसे ही बेहतरीन बेहतरीन वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो फटाफट से वीडियो को Like करें, शेयर करें। चैनल पे न्यू हो, अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों, तो फटाफट से चैनल को subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good.